बोल रहे थे हम तो उससे सत प्रत्सत सहमत है वो एक अलग विश है लेकिन इस बार जो कुछ भी सोशियो एकोनोमिक सरवे का रिपोर्ट आएगा और मुझे पूरा भरोसा की वही रिपोर्ट आएगा और उसके आधार पर जो हम लोगों ने स्कीम बनाई है आज क्यों 30,000 रुपया एक घर को बनाने के लिए मिल रहा है तो उसमें जो लोग भी बंचित रह गये थे उसके बारे में भी हम लोगों ने केंदर सरकार से कहा और दूसरी बात चुकी एसी सी से संबंदित वो था लेकिन उसके अलावे बहुत लोग है गरीब लोग जो छूट गये ह तब हम लोगों ने कहा कि भाई जो ग्रामीन का विकास विवाग ने जो कुछ भी तयार किया था लिस्ट अगर उसके हिसाब से वहां से मंजूरी मिल जाती है तो अच्छी बात है नहीं तो उसके अलावे प्रधान मंतरी आवास योजना ग्रामीन से जो परिवार वंचित ह उसके लिए हम लोगों ने दो चीज के लिए एक तो जो उससे वंचित है मुख्य मंतरी आवास योजना और दूसरा जो पुराने 96 से जो इंदरा आवास बन रहा था एक साथ आवास बन रहा था अब वो जरजर स्थिती में है तो उसकी जगह पर उसका रिप्लेस्मेंट कर करने के लिए दोनों काम के लिए हमने मुख्य मंतरी आवास योजना की सुरुवात कराई है और उसके लिए भी एक लाख पी सजार रुपया देंगे अब जो ग्रामीन आवास योजना में जिन लोगों का नाम है उसमें से बहुत लोग हैं जिनके पास अपनी जगह नहीं तो उन लोगों को जगह खरीदने के लिए साथ हजार रुपय की सहायता देने का भी हम लोगों ने कारेकरम बना दिया है तो अब ये दोनों काम से अब इस पूरे सर्वे से उस पूरे इलाके में ये तो पूरे बिहार के लिए हम लोग ये देख लेंगे कि भाई ये तो सबसे पहले तो लोगों को ग्रामीन आवास के लिए उनके आवास के लिए ये सुभधा हम लोग उपलब्त कराएं दूसरी चीज है एक कारेकरम हम लोगों ने और सुरू किया सतत जीविको पार्जन योजना ये दो काम के लिए एक तो वैसे लोग हैं जो बिल्कुल हा प्राट भी नहीं है ऐसे परिवारों को चिन्यित कर लिया जाए। और उन परिवारों को चिन्यित करके उनको उन सारी योजनाओं का लाफ दिया जाए। यह भी हम लोग ने स्कीम बना दिया है। अब यह सोशियो एकॉनोमिक सरवे होगा तो एक तो सतत जीविको पारजन योजना का लाब यह होगा कि उसको कोई न कोई काम करने के लिए हम लोग साथ हजार रुप्या से लेकर एक लाख रुपे तक की मदद करेंगे ताकि वो कोई भी काम करे, कोई दुकान खोल ले, कोई काम कर ले, गाय का पालन करे, कुछ भी करे, तो उसके लिए उसको प्रिरिद करके, और इसके लिए हम लोगों ने जीविका समू को लगाया. अरे भाई सुन तो लीजिए न, अरे भाई इसके बात सुन लीजिए, ये सारी बात ज़रा जान लीजिए, ये काम करने वाला है, और एक तो हम आपको लोगों को और बताते हैं, ये जो घटना घटी है, दुर घटना घटी है, बहुत ही हम लोगों के लिए चिंता जनक चीज है और आगे हम बता देना चाहते हैं कि इस बार मुझको लग रहा है चाहे मौसम विज्ञान विभाग जो भी कहे मुझको लग रहा संका है कि भैंकर सुखा पढ़ने वाला है और इसके लिए हमको जितना करना हम सब तयारी कर रहे हैं और हमने आगरा किया है एक सारदनी कारि स्थितर की स्थिति को जानकर उनके विचार को जानकर आगे भी कुछ नहीं हो अभी एक घटना घटी है बहुत ही दुर्भाग पुर्ण लेकिन जो स्थिति मौसम की हो रही है उसमें क्या कल होगा नो बड़ी नोच कोई नहीं जान रहा बहुत भैंकर स्थिति है तो इसलि लोग चाहते हैं कि सब को जो सहायता मिलती है सरकार की तरफ से वह मिले आखिरकार वह गरीब आदमी को घर क्यों नहीं है इसका मतलब है कि वह ना इंदरावाद से लाभान भी था ना आज की नई योजना से लाभान भी था तो अगर सर्वे करके जब तक पहचान नहीं हो जाएगी और सिर्फ जो प्रभावित हुए हैं वही परिवार नहीं बाकि अन्य परिवार हैं आज एक परिवार प्रभावित हुआ है कल कोई दूसरा परिवार प्रभावित हो जाएगा इसलिए सब के लिए करना पड़ेगा पूरे तोर पर और जो इसकीम हम लोगों ने पर नहीं रहे जितनी बात हम लोगों को समझ में आई है उस हिसाब से काम कर रहे हैं और जीविका समु के माध्यम से भी उसका सरवेक्शन कर वार रहे हैं और जान लिजे जीविका समु बनने से आज आठ लाग स्वेंग साहता समु बना है करीब करीब एक करोड परिवार की महिलाएं जुट गई जुड गई है और ये जीविका समू की सुरुवात हमने की वर्ल्ल बैंक से कर्ज लेकर छा जिले के 44 ब्लॉक से अब पूरे बिहार में लागू है 10 लाग स्वेंग साहता समू का मेरा लक्ष था आज अभी वो लक्ष पूरा नहीं हुआ हम तो चाहेंगे कि ये जितने परिवार हैं अगर वो जीविका समू से चुड़ी नहीं है तो उसको जीविका समू से जोड़ेंगे महिलाओं में जागरती जीविका समू के माध्यम से ही हम लोगों ने लाने की कोशिस की है और अगर जीविका समू से जुड़ जाएंगी स्वयंग साहता समू से जुड़ जाएंगी तो उनमें बहुत चीजों की जानकारी और समझ होगी उनमें जागरती आएगी और इस जागरती के बदौलत ही आप उनको बता सकते हैं कि बच्चे को भूखे मत रहने दो बच्चे को गंदी जगह पर मत रखने दो बच्चे को साफ सुत्रा रखो ये कुछ भी बात करेंगे ये सिर्फ सरकार की एजेंसी के माध्यम से हम लोग करना चाहेंगे एक हद तक आप कर सकते हैं लेकिन जब तक पूरे तोर पर सामाजिक तोर पर इसके साथ जुड नहीं जाएंगे तो जीविका समू से इसलिए जूड रहें और उनको जीविका समू से जोड़ेंगे सतत जीव को पारजन योजना का लाप और कोई भी बात हो, हम वहाँ गए हैं और इसके बाद जान लिजिए जैपनी जिन से फलाइटिस तो होता है गया और कई जिलों में होता है लेकिन सबस्यादर चर्चा गया की होती है जो इस वार लू से लोग मर गए बड़ी संख्या में लोग मर गए तो हम वहाँ भी गए और वहाँ भी जाकर के सब लोगो देखा कि सारे लोग बुजुर्ग थे बुजुर्ग थे कई लोगों को देखा कि भाई ये जो सिकार है आज उनका डित नहीं हुआ लेकिन उनका इलाद चल रहा कई प्रकार की बिमारियों के सिकार जादा उम्र के लोग सबसे हम पूछ रहे थे उनके परिवार के लोगों से भी पूछ रहे थे तो सबसे बड़ी चीज है आवेरनेस और वहाँ पर जो हमने बात की उस लोग की वो सबके लोगों से मिलने के बाद जो हमने चर्चा की लोगों के साथ बैठ करके और सारे अधिकारी लोग मौजूद थे उन सब लोगों से बादशित कि और हमने पूछा कि भाई जैपैनी इनसे फलाइटिस के बारे में आप लोग क्या कर रहे हैं उन लोगों ने बताया कि हम लोग इसके ठीका करन का करवाई प्रारंप कर रहे हैं और उन लोगों ने बताया कि जो जिले हैं इसके अलावे ग्यारह और जिलों में वैक्सिनेशन के लिए उन लोगों ने केंदर सरकार के पास भेजा है क्योंकि उसके वैक्सिनेशन के लिए जो मेडिसिन चाहिए वो केंदर सरकार से आता कहा कि भाई जरा उन चार जिलों का भी ठीक से देख लीजिए उन चार जिलों में भी देख लीज़े वना पता चला कि हम बाकी सब जगह पर करवा रहे हैं अब बाकी जगह पर हो गया तो क्यू नहीं सब जगह करेंगे तो उससे Japanese Encephalitis से बचेगा और ये जो है Acute Encephalitis Syndrome कई तरह के लक्षन है, कई तरह की बिमारियां है, क्या है लेकिन Syndrome, अभी तक उसको Syndrome कह रहा है अभी तक कोई निश्चित बिमारी तक नहीं पहुंचे हैं लोग इस पर बहुत अनुस अंधान कर रहे हैं और जिस परिस्थिते में हुआ, तो एक एक चीज का ये बहुत ही कंभीर मसला है और हम सब लोगों के लिए दुखत है कि अगर ऐसे लोगों को हम पहले से ही बचा नहीं पाएंगे तो आप कल्पना कर सकते हैं, आप चाहे जितना भी काम कर लिजे अगर इस तरह की कोई घटना घट जाएगी तो मन इतना दुखित होता है इतनी चिंता में डूब जाता है कि बहुत सारे काम भी प्रभावित होने लगते हैं कि मन में वही बात रहेगी और आज क्या है, सब के मन में वही बात है तो अन्य काम भी होना चाही ही इलाकों में और उसी तरह से अन्य पूरे बिहार के एक एक गाउं का देख करके और हम लोग एक लक्षंदर धारित कर देंगे और बाजापता अभी जो बजट का प्रापधान है उससे काम नहीं चलेगा तो हम लाएंगे सेकेंड सप्लिमेंटरी में लाएंगे कि इसके लिए हम लोगों को और इतना काम करना है और यह सबस्यादे प्राथमिकता है हम जब तक लोगों की इस थिती में सुधार नहीं लाएंगे और सबसे बड़ी चीज है उसके रहने का जगह नहीं हो उसके कुछ काम करने के लिए उसको कुछ हम सहायता नहीं कर सकेंगे तो कोई उमीद करना और उसको किसी तरह की बीमारी नहों इसके लिए जो भी काम पहले करना है उसके बचाओ के लिए करना ही पड़ेगा तो यह बहुत दुखत बात हुई है और इस पूरे चीज को ले करके हम लोग करते रहे हैं नहीं कर यह एसबेस्टस का हम को डिपार्टमेंट ने भेजा है जिसके हम चर्चक कर चुके हैं एसबेस्टस की फैक्टरी जो कोई लगाना चाहता था जिसके बारे में आपसे चर्चक कर चुके हैं वही इस भी लिखा हुआ था तो और जो भी करेंगे अच्छी तरह से सब परिवार के बच्चों को जब तक हम आंगन बारी किंदर से नहीं जोड़ेगे तो कैसे काम चलेगा तो आंगन बारी किंदर की संख्या बढ़ानी पड़ेगी आंगन बारी किंदर की संख्या बढ़ाई जाएगी कन्या उत्थान योजना की अगर बच्ची पैदा होती है तो उसके लिए जो साहेता दी जाती है ये सब काम जीविका समू से जोड़ना हमने बात किया ट्वाइलिट तो सब में बनना ही है और इस बार बापू जेहनती के अवसर तक पूरे बिहार में हर घर में सौचाले का निर्मान करने का हमनों का लक्ष है ये करना है और इसके साथ जो हम लोग कर रहे हर घर नल का जल सौच पानी पीने को हो जाए और हम हर जगा कहते हैं अगर खुले में सौच से मुक्ति हो जाए भाई ये जरा समझ लो बात कुछ भी बीच में जरकान में सुनियेगा न तो थोड़ा बहुत कभी कभी आप भी बोलियेगा नीचे उसका आसर पड़ेगा वरना सौचाले बन जाता है और सौचाले में पखाना करने के बज़ाए लोग खुले में चला जाता है पुरानी आदत है ये समझाना पड़ेगा कि खुले में सौच से मुक्ति और पीने के लिए स्वच पानी मिल जाए तो आज जितनी बिमारी होती है नबे प्रसत बिमारी नहीं होगी और हम प्रारंब से सब लोगों के बीच में कहते हैं तो इसलिए हर घर नल का जल नहीं दो मिनट रुक जाए दो मिनट रुक जाए अरे इस बात को सुन दे लिए आपके परचार में गय थे ते नहीं भासन दिये थे अभी रहे तो खुले में सौस से मुक्ति और हर घर नल का जल और स्वच्छता के प्रती अभियान ये सारी बात इसके साथ जोड़ करके और जो भी इस स्कीम से और एक एक का अभी देख लिज़े अभी का तो रिपोर्ट कितना है हमने तो लक्ष रखा संपूर्ण ठीका करन बिहार में कितना था भई पहले 20-25 परसेंट के बीच में ठीका करन होता था अभी 84 परसेंट से भी ज़्यादा हो गया है लेकिन हमारा लक्ष है कि टॉप फाइब देश में जो उपर के पांच राज्य हों जिसमें संपूर्ण ठीका करन का और ठीका करन अगर नहीं करियेगा तो कही न कही न कही प्रकार की बीमारियां गरीब बच्चों को हुई जाएगी ज़र ठीका करन नहीं कराएगा तो संपूर्ण ठीका करन तो इसको सब कुछ करेंगे और आप जान लीजिए जो हमने सिर्किस मेमोरियल मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल जो देखा हमने मुझे बहुत तकलीफ हुई है मुझे इस बात की तकलीफ हुई है कि हम उसको पहले क्यों नहीं देखे थे और वहा जाने के बाद ही उस समय हमने तय किया 600 कुछ का वो बेट है हमने कहा कि इसको भी जैसे हम लोग नालंदा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल को 2500 बेट का कर रहे है या आईजी आई एनस को 2500 बेट का कर रहे है मुझफर पुर हॉस्पिटल को भी पचीश सौ बेट का करेंगे और अभी इमीडियेट काम सुरू हो जाए और पंद्रा सौ बेट का तो सबसे पहले इसको बना दे उसके बाद आगे का हमने वहाँ देख करके कई सुझाव हम देख करके आए और क्या-क्या करना है एक एक हॉस्पिटल आईसु का पी-ाईसु की तो बात हो चुकी है उस सौ का तो बन ही जाएगा और और इसके अलावे ज़ह हम वहाँ गये थे गया में गया में भी हमने देखा है गया का भी हॉस्पिटल उसके लिए जो भी धन रासी की ज़रुवत होगी हम लोग अपनी तरफ से करेंगे तो मैं तो इतना ही कहूंगा घटना तो घटना तो बहुती दुरभाग्य पूरुन है बहुती चिंता जनक है लेकिन हम सब लोगों को लोगों के बीच में consciousness लाने के लिए लोगों की आर्थिक और सामाजिक स्थिति का उत्थान करना और इन सब चीजों के अलावे awareness जागरती लाना यह एक एक काम करना पड़ेगा तभी हम भविस में ऐसी चीजों को से मुक्ति पा सकते हैं हम तो नहीं कह सकते हैं यह कुद्रत का कौन सा खेल क्या प्रभाव पड़ेगा आप जरा बताईए आज कल पानी कम पड़ रहा अब बजरपात हो रहा है कुब बजरपात हो रहा है कभी कभी गौर से देख लीजिए एक डॉक्टर तो वहां पर थे उसने करा कि 34 में जो इर्थक्वेक हुआ था उसके चलते यहां का इलाका जो एफिक्टेड हुआ उसके कारण कुछ हो रहा है खरे इसके बारे में तो कोई नहीं जानता कि यही बात है लेकिन एक्सपर्ट्स की टीम तुरत हम कंक्लूड कर दें इसके बाद आप बोलिए न हम फिर बोलेंगे आप कहिए गार फिर बोलेंगे खाली सुन लिए हम ये कहना देखें ये सरकार की चीज नहीं है ये अवेरनेस की चीज है इसलिए हम कह रहे हैं कि ऐसी स्थिती ना आए इसके लिए हम प्रयास करेंगे लेकिन कोई भी कोई दावा करेगा कुद्रत के बारे में जिस तरह से पर्यावरन में बिगाड़ा रहा है अब साहब हमने नल का जल पहुचा दिया आवेरनेस लाना अब नल का जल पहुचा रहे हैं पीने के लिए सच पानी न अब उसी पा जल में अगर उसका कुछ है तो उसका पटवन कर रहा है ये करोगे भाई तो ग्राउंड वाटर का लेवल कहां जाएगा और एक बात जान लीजिए आप ये पूरी दुनिया में क्राइसिस होने वाला बिहार में भी क्राइसिस आ रहा आप उन इलाकों का नीचे का जल अस् आप सोच सकते हैं दर्भंगा में कोई सोच में नहीं सकता था तो ऐसी स्थिति हैं कुद्रत का हम तो एक बार आग्रह करेंगे इस मिसे पर जो कहिए लेकिन एक बार बैठिये सारे लोग हाउस के बाहर सब को बैठाएंगे पूरे दिन अपना अपना अनुवबन बताईए और जो स्थिती परियावरन की बिगरती चली जा रही है लोगों को अवेर भी करना पड़ेगा आप बिजली पहुचा रहे हैं तब बिजली की जो चीज जरूरी है उसके लिए इस्तेमाल होना ची अब ततकाल आप उसका और उपयोग करिएगा तो धीरे धीरे तो भाई प प्रदूसन का क्या हाल है जिसके पास पैसा आ जाता है तुरत खूब गाड़ी खरिदने लगता है तो वायू प्रदूसन तो कई तरह की समस्या है देखिए हम लोगों को अवेरेंस लाना पड़ेगा अगर अवेरेंस नहीं लाएंगे तो अलग-अलग समय में अलग- घटेंगी जो आप उसके लिए सब लोग चिंता में पड़ेंगे तो हम सब लोगों को संजुक्त रूप से चिंतित होकर अवेरेंस लाने की कोशिस करनी पड़ेगी और क्या-क्या करना चाहिए आज जो जहां की घटना घटी है उसको देखते उन इलाकों में और बचे-ख का सयुक्त चाहेंगे और इसके मामले में जो कुछ भी हुआ है हम लोगों ने ऐसे परिवार के परिजन के लोगों को जो लाब देने की बात हम लोग सोच सकते हैं उन सब दिसा में हम लोगों ने निरने लिया है और आज तो चुकी medical point of view से एक-एक detail इन्होंने रखा है लेकिन कल जो आपका जाएगा उसको जरूर पढ़ लीजिएगा उसको पढ़ लीजिएगा तो आपको खुद ये लगेगा कि क्या इसमें और कुछ करना चाहिए उसके बारे में भी सुझाओ दे सकते हैं तो हमको इतना ही है और हम पूरे तोर पर और अध्यक्ष महोदे को मैं इस बात के लिए धन्यवाद देता हूँ कि ऐसे मिशेपर जिसको लेकर हरा आदमी चिंतित है उस पर बाकी कारे को श्थगित करके आपने इस पर परिचर्चा कराई इसके लिए भी मैं आपको धन्यवाद देता हूँ